देखो fundamental principle of counting बेसिकली वहां से हम लोगों को शुरुवात करनी है fundamental principle of counting तो इस topic को पढ़ने के बाद basic जो तुम्हारा notion है counting का वो चेंज हो जावेगा basic notion मतलब तुम ऐसा सोचोगी कि या यह इतनी common sense की बात है यह चीज मुझे पहले से क्यों नहीं आई यह चीज का आदे से एक इंसान को 5-6 से ही सीखा दिनी चाहिए थी लेकिन ठीक है चलो को इश्यू नहीं इसको इसको सीखने के पहले तुम्हें कुछ और जानने की ज़रुवत नहीं है इसको सीखने की कोशिश करना यह बस एक स्किल वाला काम है इसमें कुछ ऐसा अलजब्रा कुछ ऐसा पढ़ाई लिखाई की कोई बात ही नहीं है इसमें कोई फॉर्मूला हो रहा कुछ नहीं है सबसे मैं कहुंगा एक ऐसा टॉपिक जिसमें सबसे एक इंसान को लाइट वेट रहना पड़ता है अपने दिमाग से चिल जस्चिल इंजॉइ ठीक है बढ़िया बराबर तो इसमें तुम किसी इवेंट को किसी इवेंट को किते तरीकों से एक्चुल में या फिर किसी जॉब को किते तरीकों से किया जा सकता है इस चीज को काउंट करके विदाओट एक्चुली काउंटिंगे ठीक है दिर सिटी वण यह पहला मोडल मैं तुम bitten सभाएं रहा हूं और दिससे चीधि वन इसी किटी तो डेसा है मात थे 3 city हैं और लेट से पहली city से बूसरी city में जाने के लेट से तुम्हारे पास 3 रास्ते है ठीक और दूसरी city से तीसरी city जाने में तुम्हारे पास अगें दो रास्ते है, इन रास्तों को नाम दे दिता है, path one, path two, पाथ 3, पाथ 4, पाथ 5, ऐसा कुछ, ठीक है, तो अब अगर मैं तुम से simply अगर ये पूछ हूँ, कि city 1 से city 3 जाने के कितने total number of ways है, यह आप मुझे count करके बताईए, find the number of ways in which one can travel, one can travel from city 1, city 1, c1, to city 3, via, this is very important, via city 2, ठीक है, c2, एसा, ठीक, तो इसके कितने number of ways हो सकते हैं, माल लेते हैं, अगर एक व्यक्ति, let's say, 9th class का कोई बंदा, 10th class का कोई बंदा, 7th या 5th, 6th class का भी कोई इंसान अगर होगा, किस तरह से counting करेगा, जिसको कोई fundamental principle of counting के skill का कोई idea नहीं है, किस तरह से counting करेगा, तुम देखरों, यह इस तरह का topic है, जिसमें कोई SH, कोई algebra होगा है, या फिर किसी तरह के geometry होगा है, कोई need नहीं है, ठीक है, तो यहाँ देखोगे, तो सिबसे पहले किस तरह का chart एक बनाएगा, मेरे पास P1 है, मेरे पास P2 है, मेरे पास P3 है, यह तीन रास्तों में से एक रास्ता तो मेरे को चुनना है, समझ गए, अच्छा, P1 अगर मैंने choose अगर किया, तो उसके बाद मेरे पास दो options और है, या तो फिर मैं P4 चुनगा है, तो P5, P2 अगर मैं चुनता हूँ, तो again मेरे पास P4 और P5 चुननने का option है, समझ पा रहे हो, ठीक है, तो एक path देखो मेरे पास क्या बनती है, P1, P4, हैगी नहीं, दूसरी path मेरे पास क्या बनती है, मेरे पास बनता है P1, P5, and so on so forth, इस तरह से मेरे पास total अगर तुम देखो, तो 6 paths actual में create होती है, 6 paths, in total there are 6 paths, via which I can travel from city 1 to city 3, ठीक बात, तो इस चीज़ को fundamental principle of counting से कैसे करना है, अभी तुम्हारे पास पहली बार ये चीज़ आईगी, ध्यान दोगे, ये एक साधा counting का काम है, एक तरह से एक certain काम है, जो तुम्हें करना है, तो उस काम को करने के लिए देखो, दो steps required है, पहला तो तुम city 2 जाओगे, and then उसके बास city 3 जाओगे, तो ये देखो counting करने का जो तरीका है, वो मैं तुमको सिखाता हूँ, जैसे अगर मान लेते हैं मुझे city 1 अगर जाना है, तो उसके लिए मेरे पास number of options किते हैं, city 1 से city 2 जाना है, तो मेरे पास total number of options है, 3, तीन options है मेरे पास, 3 तरीके हैं, ठीके है, three ways, ऐसा लिखाओ इसको, three ways, पास city 2 से अगर मुझे अगर, let's say, city 3 अगर जाना है, then I have two ways, ठीके है, दो तरीके हैं मेरे पास, तो अगर मैं imagine अगर करूँ, कि मैं city 1 से city 2 जा रहा हूं, तो मेरे पास जो तरीके हैं, वो तीन है, और उसके बाद अगर मुझे city 2 से अगर city 3 अगर जाना है, तो मेरे पास दो तरीके हैं, तो total number of ways, यह तुम्हारे पास इतना आ जाता है, इसमें operator use करना है, that operator needs to be multiplication, ठीक है, is used in fundamental principle of counting, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान अखना, अगर इस notion को अपने अंदर थोड़ा सा incorporate करनी कोशिश करो, अपने अंदर समाहित करनी कोशिश करो, जैसे कि मान लेते हैं, अगर तुम्हारे पास, let's say, n number of cities हैं, मान लेते हैं, city 1 है, city 2 है, city 3, city 4, and city 5, you want to move from city 1 to city 5, ऐसा, और मान लेते हैं, यहां पर तुम्हारे पास 3 रास्ते हैं, let's say, यहां पर तुम्हारे पास 4 रास्ते हैं, ठीक हैं, यहां पर तुम्हारे पास 1 रास्ता है, and then, यहां पर तुम्हारे पास 3 रास्ते हैं, ऐसा तो now the number of ways in which you can move from city 1 to city 5 city 1 से city 2 अपने को जाना है से city 3 जाना है फिर city 4 and then city 5 जाना है ऐसा ठीक है कि है number of ways in which you can travel from c1 to c5 वाया c2 c3 c4 ऐसा ठीक है इसमें किते number of ways होंगे देखों यहां पर कैसे counting करोगे देहां दो तीन इंटू किता हो गया चार इंटू एक इंटू तीन ऐसा टोटल number of ways that would be किता हो जाएगा देखो टोटल number of ways would be 4 ती अब बारा बारा तीन च्छतिस वेस ऐसा ठीक है दिस इस यूर आंसर समझ पा रहे हों जैसे कि एक दूसरा model मैं तुमको बताता हूँ अभी मैं fundamental principle of counting का आप तुमें statement दे सकता हूँ ठीक है statement उसका क्या कहता है if an event can occur statement of fundamental principle of counting ठीक है that is if an event can occur in m different ways ठीक हैं ठीक है following which another event can occur in n different ways tick then the total number of then the total number of simultaneous occurrences of both the events in definite order is m into one yeah this is your fundamental principle of counting this can be extended to any number of events माल लेते हैं पहला एक जो तुम्हारे पास event है m तरीकों से हो सकता है दूसरा जो event है वो माल लेते है n तरीकों से हो सकता है पहले वाले event के हो जाने के बाद ठीक है there is dependency जो second वाला event है वो first event के पहले नहीं हो सकता ठीक है second event can't happen before first यह ध्यान में रखना there is dependency this is very important there is dependency यह जैसे तुम इस rule को लगाते जाओगे बार बार लगातार अपने आप सीखते जाओगे ठीक है क्या जैसे कि अगर माल लेते हैं दो independent jobs है पहले job को करने के लिए m तरीकों की requirement है दूसरे job को करने की n तरीकों की requirement है बेसिक fundamental principle है सारे के सारे ठीक है क्या तो एक addition rule भी होगा तुमारे पास जैसे अगर मालते लेट से कपड़े धोने के 5 तरीके हैं और बरतन धोने के 10 तरीके हैं अब कपड़ा धोना और बरतन धोना दोनों independent तरीके हैं दोनों का आपस में कोई लेना देना नहीं है यह चीज समझने के लिए बहुत ज़रूरी है यह following which another event है following which this is most important यह सबसे ज़रूरी चीज है कि दूसरे वाले event को उसको follow करने को होना समझ गए ऐसा कर मालते बरतन धोने के 5 तरीके हैं और दोने के तीन तरीक है तो total number of ways in which a maid can finish her job ऐसा his or her job भाई मेड ज़रूरी तो नहीं कि नौकरानी यह नौकर भी हो सकता है ठीक है तो और ज़रूरी यह भी नहीं कि नौकर ही यह सारे काम करें घर का कोई भी व्यक्ति ठीक है क्या रख जारा philosophy पर नहीं आते है मेरा बोलने का मतलब यह है कि अगर दोनों काम independent है आपस में एक गुसरे का कोई लेना देना नहीं है तब उसमें total number of ways in which you can finish the job will be M plus N अगर independent jobs अगर है तो जाहिर सी बाद है मालने ते मैं बोल रहा हूँ कि बर्तन दोने के let's say 3 तरीके कपड़े दोने के 5 तरीके तो कितने तरीके से तुम काम खतम कर सकते हैं जाहिर सी बाद है आट total तरीके रहेंगे मेरे पास ठीक है मालने total number of ways मैं तीन तरीकों से इधर और 5 तरीकों से उधर ठीक है तो उसमें total तरीके कितने हैं मेरे पास, 8 तरीके हो गए, क्या 8 तरीके बोलना ठीक है, जैसे तीन में से एक तरीका चुना मैंने, है ना, नहीं तो उसमें भी तुम्हारे पास 15 तरीके बन जाएंगे, ठीक है, उसमें भी तुम्हारे पास 15 तरीके बन जाएंगे, है ना, किस के लिए इतना समझो कि अगर माल लेते हैं तुम्हारे पास लेट से डिपेंडेंस वाला जो क्राइटेरिया है उसको देखो मैं किस तरह से पुट अप करूँ डिपेंडेंसी एक मिट डिपेंडेंसी तुम इस तरह से समझ सकते हो डिपेंडेंसी ठीक है अभी मेरे दिमाग में ऐसा कोई ख्याल नहीं आ रहा है बट ध्यान में रखो कि यह चीज तुम कब लगा सकते हो जब तुम्हारे पास एक किसी सर्टन काम को करने के लिए बहुत सारे छोटे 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 अगर तुम्हारे पास काम है तो पहले काम को करने के लिए अगर M तरीके लग रहे हैं दूसरे काम को करने के लिए अगर तरीके लग रहे हैं तो उसमें एक पूरे complete job को finish करने के लिए तुमको कितना तुमको number of ways कितने possible है वो चीज तो वाया multiplication निकाल सकते हो ठीक है तो उसमें this is important that you are trying to complete the process in a definite order ठीक है definite order में किस तरीके से कि भई मैं माल नहीं ते city 1 से city 2 में अगर जा रहा हूं ठीक है फिर देन city 3 में जा रहा हूं मतलब ऐसा नहीं कि कुछ बाइपास कर रहा मैं ठीक है यह order मेरा क्या है चीजों को काम को पूरा करने का मेरा order यह है 1 से लेकर 5 तक के यहां से मैं travel कर रहा है आसा मेरे definite order है ऐसा मैं नहीं कर और दूसरा एक path मैं ऐसा बना रहा हूं कि जिसमें city 1 से city 2, city 2 से city 3, city 4 को bypass करके मैं city 5 तक पहुंच रहा हूं, ये वाली हरकते मैं नहीं कर रहा हूं, मैं हमेशा वही definite order में ही काम को कर रहा हूं, मतलब city 1 से city 2 जा रहा हूँ then city 3 then city 4 and then city 5 यह order मैं actually bypass नहीं कर रहा हूँ ठीक है dependency वाला जो point है उस चीज का example मैं थोड़ा सा तुम्हें कोई सवाल आएगा तब बताऊँगा अभी के लिए तुम इतना समझ के रखो जैसे एक काम अगर तुमको करना है जैसे मालते city 1 से मालते city 5 अगर तुम्हें अगर move अगर करना है तो इस movement के दोरान बहुत सारे छोड़े छोड़े तुम्हें काम करने है तुम्हें 2 भी जाना है city 2 भी जाना है city 3 भी and city 4 भी and then city 5 माल लेते हैं डिश वाशिंग एक काम है तुम्हारा समझे गया लेट से डिश वाशिंग एक काम है जिस काम को करने के माल लेते हैं तुम्हारे पास पास तरीके हैं 5 ways और, let's say बर्तन मालने इता है तुम्हारा cloth washing के तुम्हारे पास मालनी तीन तरीके है ऐसा, समझ रहो कें, तो अब तुम कितने तरीकों से, यह 대नाव कामста कर सकते हो, ठीक, तो मैं उसमें सीधा यह बोलूंगा, कि let's say, dish wash अगर मुझे अगर करना है तो वो 5 तरीकों में से एक तरीका मैं choose करा चिके के और जो clothes मुझे कैसा कपड़े जो धोने है उसमें मैंने 3 तरीकों में से एक तरीका choose किया ऐसा तो total number of ways actual में जो तुमारे पास बनेंगे इतने तरीकों से तुम actual में काम finish कर सकते हो वो 15 ways होंगे जैसे की माल लेते हैं एक तरीका उसमें से मैं यह कहता हूँ D3 और C2 ऐसा This is one of the possible ways in which the job can be finished यह मैं क्या बोलने कोशिश कर रहा हूँ D3 मतलब कपड़ा धोने का मैंने 3 तरीका चुना और sorry बरतन धोने का मैंने 3 तरीका चुना और कपड़े धोने का मैंने 2 तरीका चुना This is one of the possible ways इसमें order देखो order किस तरीका का follow हो रहा है order is what order is पहले dish washing और फिर देन तुम्हारे पास जो कपड़े जो तुम धोरे हो पहले dish फिर देन clothes ऐसा समझें क्या यह order follow हो रहा है This is a definite order in which the job is being done ऐसा नहीं है कि कपड़े धूली नहीं रहे ठीक है क्या मतलब पहले dish धोनी है फिर कपड़े धोनी है या फिर पहले कपड़े धोनी है फिर dish धोनी है इस बात पर मतलब मामला depend करेगा ध्यान लखना ठीक है और अगर ऐसा हो जाता कि either possible ways ठीक है क्या either possible ways मतलब किसी भी तरीके से तुम धो सकते हो ऐसा मतलब पहले हो सकता है तुम्हारे पास D3 C2 और C2 D3 दोनों अगर अलग-अलग है ठीक है क्या और दोनों allowed है तब तो तुम्हार पर total number of ways कितना आ जाएंगे 30 ways आ जाएंगे तुम्हारे पास ठीक है जैसा अगर तुम्हें simply अगर यह बोला जाए कि लेट से पहले तुम्हे माल लेते हैं बरतन धोने हैं और उसके बाद फिर तुम्हें कपड़े धोने हैं यह definite order में ही तुम्हें काम करना है तो इस तरह से तुम्हें उसको देख सकते हो कि दो जगहें तुम्हें फिल करनी है ठीक है कि पहली जगह को फिल करने के D से तुम फिल करोगे तो D1, D2, D3, D4, D5 ऐसा पांच options है तुम्हें इसके बाद जो दूसरी स्पेस है उसको फिल करने के लिए तुम्हें पास तीन options है तो पांच में से एक तरीका तुम चूज करोगे जगह कि और फिर तीन में से एक तरीका तुम अगेन चूज करोगे तो पंदरा number of ways होंगे पहले अगर तुम्हें कपड़ा धूने हो और बाद में अगर तुम्हें डिश्वाशिंग करनी हो तो भी इतने ही नमर अव तरीके होंगे ठीक है और अगर कोई तुमसे इस तरह से अगर सवाल अगर पूछता है कि आप आपको पूरा काम अपना खतम करना है दिन का जिसमें बरतन भी धूल जाने चाहिए और कपड़े भी और आप किसी भी ओर्डर में आप काम कर सकते हो तो उसमें क्या होगा उसमें दोनों पंदरा प्लस पंदरा हो जाएगा फिर फिर थर्टी नमबर ओफ वेज हो जाएंगे ठीक है यह बात समझ पारे हो तो थर्टी नमबर ओफ वेज हो जाएंगे फिर क्लियर है तो ऐसा ध्यान में रखना ऐसा नहीं हो सकता कि उसमें क्लोज की वाशिंग हुई नहीं हो सकता बरतन धूलेंगे और फिर कपड़े भी धूलेंगे यह बात पक्की है तो उसके टोट हम मालता है कि इन आइदर ऊडर लाम आउरबर किसी बी सीगेंस कु companion कर सकते रहें घसा तो पिर क्या होगा एके पीर कैसे करोंगे तुम कि को कि पुद्ध सब्सक्राइक कर सकते हो अना तो फिर बात यह बहुत सारे एक्ट 차 में किस तरीके से से वसकते हैं समझे के बहुत सारे केसे किस तरीके से हो सकते हैं जैसे देखो बहुत-बहुत सारे केसे हो सकते हैं जैसे अगर माल लेते हैं पहला काम अगर तुम अगर यह अगर देख रहे हो लेट से डिश वाशिंग का पहला काम है दूसरा काम माल लेते हैं क्लोथ वाशिंग का है ऐसा तो अगर ऐसा हो गया कि जो ये वाली स्पेस है समझेगे पहले जो काम तुम कर रहे हो मालते हो उसमें अगर तुम डिश वाशिंग भी कर सकते हो और क्लोथ वाशिंग भी कर सकते हो बरतन भी दो सकते हो, कपड़े भी दो सकते हो तो पहले केस को करने के लिए तुम्हार पास कुल 8 options है समझेगे ठीक है आठ में से कुछ भी choose कर सकते हो न और दूसरा जो तुमने choose किया वो कैसा होना चाहिए अगर dish washing अगर कर चुके हो तो close washing नहीं कर सकते समझेगे तब फिर तुम कपड़े नहीं दो सकते और अगर तुम कपड़े अगर दो चुके हो तो फिर dish washing नहीं कर सकते तो उसमें दो तरीके से तुम काम कर सकते हो ऐसा कर लो, यहां देखो cases बना लो यह cases actual में अभी इस point पर तुम्हार साथ discussion करना थो ठीक नहीं है बट समझाने में ऐसा कोई issue नहीं मुझे चिक है क्या और समझ भी जाओगे तुम मैं तुम्हें सवाल पहले clearly frame कर देता हूँ चिक है क्या उसके बाद लेकिन इस चीज को हटा दूँगा मैं यहां से delete कर दूँगा देखो ध्यान से देखो जैसे conditions क्या है यह तुम्हेर पास दो job है मतलब dish washing करनी है और फिर कपड़े भी धूने है तो बर्तन एक ही है जिसको तुम्हें साफ सफाई करनी है और जो कपड़ा है तुम्हेर पास वो भी एक ही है पर dish washing करने के मतलब उस बर्तन को दोने के तुम्हेरे पास दोल पता है उप acerca जो close washing तुम्हें करनी है उसको करने के तुम्हेरे पास कुल दो तरीके थिक थिन तरीके मालों तीन बुल रहते है भरतन एक है कपड़ा भी एक है ठीक है अब बड़े ध्यान से देखो अगर लेट से तुम्हें पूछा जाए कि आप किते तरीकों से बरतन और कपड़ दोनों को साफ सफाई कर सकते हो ठीक है तो जहर सी बात है अगर तुमने पहले अगर बरतन अगर धो लिया तो उसके बाद वापे से बरतन थोड़ी धोगे तो बरतन धो लिया तो फिर उसके बाद कपड़े धोगे या फिर पहले तो तुम ये और फॉलो कर सकते हो या फिर और तुम ये और फॉलो कर सकते हो सी डी ऐसा और का मतलब होता है प्लस ठीक है यह इसका मतलब होता है प्लस ठीक है एंड का मतलब होता है multiplication कैसे यहाँ पर तुम actual में c1 से c2 तुमको जा नहीं है तो c1 and c2 and c3 and c4 and c5 ऐसे तुमको लिखना चाहिए उसको कादे से समझे इस this multiplication operator is nothing but and यह एंड रहता है मतलब एंड का मतलब simultaneously मलब वो तो हो गई होगा मलब c1 भी चाहिए c2 भी चाहिए c3 भी चाहिए c4 भी c5 भी ऐसा ठीक है अच्छ तो एंड और और का तुम आगे और अच्छा इस्तमाल कैसा सीख जाओगे अभी देखते चलो बस चीजे मैं कैसे कर रहा हूँ तो या तो तुम पहले डिश को दो सकते हो फिर देन कपड़े या फिर पहले कपड़े और बाड में बरतन ऐसा दोनों तरीके तुम कर सकते हो तो और से और operator से बीच मैंने connect किया है अब पहले अगर तुम डिश अगर दोते हो तो उसके कितने तरीके हैं पांच और फिर देन उसके बाद कपड़े अगर तुम दोते हो तो देन उसके तरीके तुम्हारे पास है तीन तो यह total number of ways हो जाएंगे तुम्हारे पास 15 let's say अगर पहले अगर कपड़े धोते हो लेकिन तो उसमें तुम्हारे पास तीन number of ways है अगर तुम बरतन धोते हो तुम्हारे पास 15 number of तरीक है ऐसा तो total number of ways जो होंगे तुम्हारे पास that would be 30 30 ways of finishing the job मतलब माल लेते हैं उसमें अगर ऐसा है कि पहले बरतन धुले और देन कपड़े ध यह वाली चीजें अलग-अलग अगर है जैसे कि माल लेते हैं D5C2 this indicates what that जो डिश है उसको पांचवे तरीके से साफ किया गया है और जो कपड़े है उसको दूसरे तरीके से धोया गया है समझें तो यह तरीका और एक यह तरीका है यह तरीका है यह दोनों different है समझें कि और both these things are different if they are different then the total number of ways in which the job can be finished will be 30 समझेंगे तब फिर तीस तरीकों से तुम actual में पूरे काम को खतम कर सकते हो ठीक है ठीक है तो जो multiplication वाला जो rule है यह अभी तुम्हें थोड़ा सा और अच्छे से समझाने क्लिए मैं एक और model देखो consider करता हूं जैसे यहाँ देखो मान लेते ह है multiplication वार रून तुम भी सीख जाओगे और अच्छे सीख जाओगे चलता क्या है उसमें यहाँ देखो जैसे for example माल लेते हैं तुम्हारे पास एक cinema हौल है समझें लेट से देर इस सिनिमा हौल ऐसा कुछ है और उसमें लेट से तुम्हारे पास कुछ सटन नमर ऑफ डोर से म हमारे पास ठीक है ऐसा लेलो उसको ऐसा कर लेते हैं यह अपने पास डोर वन ठीक है डोर टू थ्री फोर और फाइव लट से पांच डोर से अपने पास है है ना तो वी हाव तू फाइंड पास लेख। वी का लाइव खास दोर टू दू और दूर ऑफ लेख आपास अच जाएंव अगंगर। ली तूईर का लीध दिता पास। ऑोर और अच तूछ का लेख वी रख और तूवा तो फिर उसी डूर से लीव नहीं कर सकता उसको बाकि किसी और डूर से कैसा जाना पड़ेगा निकलना पड़ेगा तो यहां देखो एंटर करने के तुम्हारे पास एक्च्वल में पांच तरीके हैं पांच में से एक डूर तुम चुनोगे and then उसके बाद and समझेगे and then उसके बाद फिर तुम चार में से एक डोर चुनोगे समझ गए तो उस काम को imagine करो करते हुए तो पहले काम को करने के तुम्हारे पास पांच तरीके दूसरे काम को करने के उसी succession में तुम्हारे पास उसी को follow करते हुए तुमको चार में से एक तरीका चूज करना पड़ेगा तो यहाँ तो टोटल नमबर ओफ वेज विल बी 5 इंटू 4 समझेगे तेरा 20 नमबर ओफ वेज चिकेगे इस चीज का अगर मैं तुम्हें जैसे कि पहले मैंने दी 4 दी 5 समझ पा रहे हैं ऐसा चार ओप्शन्स रहेंगे यहाँ भी तुम्हेरे पास चार ओप्शन्स होंगे यहाँ भी चार होंगे and so on so forth तो टोटल नमबर ओफ वेज तुम यहाँ पर देख सकते हो कितने हो जाएंगे 4 इंटू 5 20 यहाँ है 20 नमबर ओफ वेज 20 वेज by which you can enter the cinema hall by a certain door and leave by another door चीक है तो ऐसे 20 नमबर ओफ तरीके हो सकते हैं जैसे अगर तुम से यह अगर पूछ लिया जाता कि माल लेते हैं if he can enter and leave by any door चीक है अगर मैं ऐसा अगर तुम मैं कंडीशन अगर देदू चीक है if he can enter or leave by any door then the total number of ways would have been कितना हो जाता फिर then number of ways then number of ways would have been 5 into 5 बराबर 25 ways समझ रहो क्या क्योंकि फिर अंदर जाने के तुम्हारे पास अंदर जाने के तुम्हारे पास पांच रास्ते और फिर बाहर निकलने के अगर इन पांच रास्ते ठीक है यह दो काम भई पहले तुम पांच में से एक डोर चुनोगे अंदर उसके बाद फिर पांच में से अगेन एक डोर चुनोगे तो टोटल अंबर अव तरीके तुम्हारे पास कितने हो गए यह मल्टिप्लिकेशन क्यों आ रहा है इस चीज़ को समझने कोशिश करो जब भी कभी सेब लाने है या फिर संत्रे लाने है समझ गए ऐसा है अगर तुम्हारी मम्मी ने तुमको ये बोला कि आइदर बाइ एपल्स और और औरेंज़ेस एपल्स और औरेंज़ेस तुम जब फूट मार्केट गए तो वहाँ तुमको तुमरी मम्मी ने कहा था कि तीन फल लेकर आओ अगर तुमको कहा थीन फल लेकर आने है किसी भी प्रकार के समझे के अध्यान से सुनो इस को ऐसा doc तुम वहाँ पर जब भजार गये तो वहां तुमको सेब दिखाई दीए या फिर केले दिखाई दिए ऐसा तुम समझो जो भी आपल ले लो औरेंजे ले लो ऐसा ठीक है तो अब उसमें अब वो फिर नमबर वाला फिर आ जाएगा फिर नमबर वाले में फिर और दिमाग कराब होगा तुमारा ठीक है अगर मालने तेने, dependency अगर नहीं रही This operator is used whenever there is some kind of dependency मला पहला काम करने के बाद ही दूसरा काम अगर हो सकता है then there is dependency समझे किया This is used when there is some dependency मल्टिप्लिकेशन ओपरेटर is used when there is dependency समझे किया मला दूसरा काम को करने के पहले पहला काम फिनिश हो नहीं चाहिए ये वाली चीज जब होगी तब तुम्हारे पर डिपेंडेंसी है तब तुम्हारे पर मल्टिप्लिकेशन आएगा इस बात का ध्यान नखना ठीक, प्लस ओपरेटर तुम कब लगाते हो जब जैसे कि वो बरतन और कपडे वाला एक्जाम्पल हम लोग ने देखा तो उसमें तुमや तो पहले बरतन दैन कपडे ऐसा धो सकते हो या फिर और तुम पहले कपड़े या ये दिन बरतन धो सकते हो उसकेस में तुम्हारे पास प्लस ओपला सिंबल बीच में तुम प्लस वाले सिंबल को जोड़ोगे समझ गए तो उस तरह के जब नुमेरिकल एक्चुल में उस तरह का मैं सोच अभी मेरे दिमाग में कोई थौट नहीं आ रहा है इसमें में प्लस वाला एक्जांपल तुम्हें दे सकूं जैसे की अगर तुम्हारे सा सकते हो जैसे वह ऐसे कपड़े और वरतन की तरह एक्जांपल वाला ही काम हो गया आरे दो बुक्स है तुम्हारे पास बुकल और एक बुक टू मालते हैं लुए तुम्हें कि या तो किताब पढ़नी है ठीक है या फिर तुम्हें लेट अधे से किताब पढ़ो या फिर एक दूसरा काम तुम ऐसा उठा सकते हो किताब पढ़ो या फिर स्टूडेंट लाइफ में और क्या तुम्हारा किताब पढ़ने के अलावा तुम नोट्स बना सकते हो ऐसा मैं लिख लूँ समझेगे तो नोट्स बना सकते हो तुम दो किताब पढ़ने का तुम्हारा पास option है और तीन subject में तुम्हारा पास नोट्स बनाने का option है ऐसा बोल लो घद है नोट्स बनाना मतला लिखना basically ठीक है तो reading और writing ऐसा example में लिले लिता हूँ तो तीन किताबें तुम एक्छिल में पढ़ सकते हो या फिर notes बनाने वाला जो काम है वो दो ऐसे subjects हैं जिस पर तुम notes बना सकते हैं तो उसमें मेरा ऐसा बोलना है कि या तो पढ़ ले या फिर notes बना ले दोनों में से अगर एक भी काम अगर हो गया तो तुम्हारा काम हो गया इस इस वाले example में तुम्हें plus का symbol का operator का use करना समझ में आ जाएगा अच्छे से ठीक है कि देखो कैसे या तो तुम पढ़ लो ठीक है कि या तो either you are reading ठीक है either you are reading और अगर तुम लिख भी अगर रहे हो तो भी तुम्हारा काम हो जाता है either you are reading और you are writing दोनों में तुम्हारा काम कैसा हो जाता है ठीक है दोनों में तुम्हारा काम हो जाता है इस चीज को मैं लिखने के बाद मिटा दूँगा वसे ठीक है तो या तो तुम read करोगे समझेगे या तो तुम read करोगे तो उसके किते तरीके होगे तुम्हारे पास तीन तरीके या फिर तुम actual में notes बनाओगे तो उसके किते तरीके होगे तुम्हारे पास दो तरीके तो अभी जो total number of ways है जिसके जरीए तुम काम को finish कर सकते हो तो वो कित्ता होगा, वो कित्ता रहेगा, वो रहेगा तुम्हारे पास, पांस तरीके, टोटल नमबर ओवेज विल भी 5, not 3 into 2, समझे, या तो तुम read करोगे, या तो तुम write करोगे, ऐसा, तो उसमें जो पांस तरीके होंगे अपने पास, कौन से होंगे पांस तरीके यहां R1, R2, R3, W1, W2, ऐसा, समझे क्या, अब इसमें क्या है, बीच में एक dependency लगा देते हैं पंजय से, समझे है, किस तरह की dependency, यह तो ख्लियर है ना, यह यह 5 नमबर ओवेज जो होंगे, वो यह वाले होंगे, समझे, जितने तरीकों से तुम एक्चलने काम फिनिश कर सकते हो, यह ना, आइधर, यू विल बी रीडिंग, और यू विल बी राइटिंग, ठीक है, ने तो टोल नमबर ओवेज इन विच, यह तो तुम पहली किताब पढ़ोगे, यह तो दूसरी, यह तो तीसरी, यह तो तुम पहले वाले सब्जेक्ट पर नोट्स बनाओगे, यह तो द साला रहेगा, अब यह कैसा यह सेंस, एंड और और वाला यह सेंस तुम्हारे अंदर कैसा खुद से डवलाप होना चाहिए, वाया प्रॉब्लम सॉल्विंग, समझे, तो एक बात ध्यान में रखो, जब एक जॉब को दूसरा जॉब इस तरह से फॉलो करता है, कि पहला तो थोड़ा सा अगर मैं कॉंप्लिकेट अगर करूँ, तो थोड़ी सी मजा आए, इसमें बी पेशेंट है न, मैं इस चीज को थोड़ा सा और कॉंप्लिकेट करता हूँ, देखो ऐसे, या तो तू रीड कर ले, या तो तू पढ़ ले, अभी ये बात तो है, चिलेगा, ल रीड और राइट, चिलेगा, आच, दूसरी कंडिशन में क्या लगा रहा हूँ, रीडिंग के लिए, या यू हाव टू बुक्स अवलेबल, थ्री बुक्स अवलेबल, बुक वन, बुक टू, और बुक थ्री, ऐसा, बुक वन को पढ़ने के, तुम्हारे पास, लेट से, जिसे रीडिंग के लिए, माल लेते हैं, तुम्हारे पास किताब हैं, और राइटिंग के लिए, माल लेते हैं, तुम्हारे पास है, दो, तुम्हारे पास सब्जेक्ट्स हैं, जिस पे तुम कैसा, अपना, माल लेते हैं, लेट से, नोट्स बना सकते हैं, दो सब्जेक्स ह कि इसमें डिपेंडेंसी अगर मुझे अगर लेकर आनी है ठीक तो कुछ इस प्रकार से लानी पड़ेगी डिपेंडेंसी मैं इस तरह से लाना चाहरा हूँ कि यह जो सिंपल एडिशन मैंने किया उसमें कुछ जैसे रीडिंग के अगर मैं कुछ तरीके अगर निकाल लूँ ठीक है रीडिंग के तरीके में भी मैं डिपेंडेंसी अगर चलो खेर अब जब सवाल आएगा तब आएगा तुम्हारे पास ठीक है अभी अग्चल में सवाल कंस्ट्रक्ट करने में मुझे थोड़ा सा ज़्यादा दम लग जाएगा ठीक है तो सवाल अभी मै इंपर्टेंट ऑपरेटर तुम्हारे पास और भी होता है यह दा ध्याद में रखो दिस इस मल्टिप्लिकेशन दिस एडिशन ठीक है तो अगर तुम्हारे पास माल लेते हैं लेट से जेवन हैं जोब बन अगर तुमको करना है और उसके बाद फिर जॉब टू करना है और फिनिशिंग जेवन जेटू यह बात फंडमेंटल प्रिंसिपल ओफ काउंटिंग यह समरी है तुम्हारी जैसे अगर माल लेते हैं सिनेमा हॉल है तुम्हारे पास पांच गेट है तुम्हारे पास घुसने के लिए और उसके बाद निकलने के लिए तो बिना तुम गुसना और फिर निकलना इसको बोलेंगे अगर एक काम तो घुसना तुम्हारे पास एक सबार्ट है and then उसके बाद निकलना तो इस तरह से जब घुसना और निकलना इक दूसरे पर आपस में डिपेंडेंडन्ट है तो उसमें पांच तरीकों से तुम एक गेट चुनोगे त पाँच में से एक तरीका होगा तुम्हारा गेट चुनने का पाँच में से एक गेट चुनोंगे and then उसके बाद अगर बचे हुए गेटों मैं से अगर तुमको निकलना है तो बागी चार फिर वो भी कर सकता हूँ ऐसा समझ गए तो अगर माल लेते हैं तुम्हारे पास ऐसा है कि तुम जे भी फिनिश कर सकते हो या फिर तुम माल लेते हैं डबलू भी फिनिश कर सकते हो ऐसा जे को फिनिश करने के माल लेते हैं तुम्हारे पास 10 तरीके है और माल लेते हैं तुम तुम जे फिनिश करो या फिर डबलू फिनिश कर लो ऐसा and if you finish either of j or w then if your job is complete then total number of ways in which the job can be done will be 15. मैं इस चीज को लिखा देता हूं और कब तुम्हार पास काम में आएगा जैसे either j or w can be done to complete the task समझेंगे गया तो या तो तुम j finish करो या तो डबलू finish करो तो पूरा काम तुमारा हो गया जैसे तुम ऐसा नहीं कर सकते न कि यहाँ पर देखो इस situation में जब तुमको cinema hall के अंदर अंदर एंटर करना है तो खाली ऐसा नहीं कर सकते ना कि या तो सिनेमा के अंदर एंटर हो जाओ या फिर लीव कर जाओ अभे दोनों आपस में इंटर कनेक्टेड है तो इंटर कनेक्शन वाली चीज जहां पर रहेगी तो वहां पर M into N आएगा यह ध्यान रखो ठीक है अब यह तुम सवाल बनाते हैं एकच्वल में अच्छे से सीख जाओगे, बहुत अच्छे सीख जाओगे, फंडमेंटल missपल ऑफ काउंटिंग, बहुत ही बेसिक है, और आशी जाओगे, कव जाएगा अराम से सीख जाओगे, कोई इसस्यू नहीं जाएगा, तो total number of तरीके जिससे कि तुम actual में अपना काम खतम कर सकते हो वो क्या होगा या तो आम चूस करेगा या तो संत्रा चूस करेगा समझे गया तो पहले तो एक यह हो गया ठीक अगर मालते हैं उसने आम चूस किया तो आम खाने के पांच तरीके हो गए है ना आचा या फिर संत्रा चूस किया mango यहां पर दे को एक और है mango इसको खाने के पांस तरीके है और orange होगे है तुम्ह पास इसको खाने के दो तरीके है essa समझ रहा बात इसको खाने के दो तरीके है तो मलब M1, M2, M3 यह ऐसा रहेगा तुम्हारे पास हिसाब M1, M2, M5 ऐसा O102 तो आंसर क्या आएगा या तो आएगा जैसे आंसर आया तुम्हारे पास M5 इसका मतलब क्या है इसका मतलब है आम खाया उसने पांचवे तरीके से ऐसा ठीक है क्या है तो अभी तुम्हारे पास options क्या क्या है कित्ते तरीकों से actual में तुम एक फल खा सकते हो number of ways by which you can eat a fruit number of ways in which you can eat a fruit तो वो कित्ते तरीके हो जाएंगे either mango और और रहेगा बीच में और orange और orange ऐसा रहेगा तो mango खाने के कित्ते तरीके हो गए तुम्हारे पास पांच ठीक है इसको basic तरीके से अगर तुम अगर करते तो किस प्रकार करते total number of ways जो तुम्हारे पास रहते वो कैसे इसी तरह count करोगे न या तो m1 लिखा होगा m2 या तो up to m5 तक जाएगा या फिर तुम्हारे पास o1 लिखा होगा या o2 लिखा होगा तो इसमें 5 प्लस 2 ऐसा total number of ways जो होंगे 5 into 2 मत कर देना समझें किया इसमें जो total number of ways होंगे of eating a fruit that would be 7 तो ध्यान रखो दो तरह के operators रहते हैं एक तो and भी रहता है और एक और भी रहता है ठीक है किया आइदर mango और orange या तो तुम आम खाओगे या तो फिर संत्रा खाओगे या फिर वाली situation जब आती है तब connectivity का जो operator रहता है ठीक है क संत्रा खाओ या तो आम खाओ उसमें दोनों का आपस में तो कोई लेना देना ही नहीं है तो when there is no dependence और तब भी जब तुमको कैसा जॉब जब फिनिश करनी होई हो no dependence ठीक है तब यह यह वाला operator यूज़ करते हो तुम देन प्लस operator is used यह यह इसकी समरी है यह बात ध्यान में रखो अब सवाल बनाने के दोरान ही इसका experience तुमें आएगा अभी मैं चाहिए कि तब बोल बच्चन देलू उपरी लेवल पर समझ में यह चीज़ आ सकती है भले लेकिन जब तक कि तो सवाल नहीं बनाओगे तब तक कि यह skill कैसा तुम्हारे अंदर आईगी नहीं समझ ग होगी समझ गए तो fundamental principle of counting क्या बोलती है जो दोनों models में वर्काउट किये उसमें simple एक बात कि अगर मालते है एक certain job है जिसको मुझे Roberts 5 तक मुझे पहुंचना है पर उसके लिए मुझे 1-2-1 म가ईइं मुझे 50 cbc टक मुझे 1-1 से तो मुझे 2 बी बी ख्रोस करना फॉर सकरना थोफ फोर से क्रोस करना थो one से two जाने के जितने के तरीके हें multiply it वैइ अ आए इतंटिवा 4 जाने के तरीके है multiplied by जितने 4 से 5 जाने के तरीके सबकर जब तुम multiplication करोगे तो तुम्हें city 1 से city 5 तक जाने के तरीके total मिल जाएंगे this is fundamental principle of counting which is end operator और जो और operator है तुम्हारे पास ये कब तुम्हारे पास काम में आएगा जब कभी दो jobs का आपस में कोई interconnection ना हो समझें तो तुम उसमें जैसे ही अपने task को बोलोगे ना बोल कर जैसी कि तुम करोगे अपने आप तुम्हें समझ में आ जाएगा जैसे मैं अगर cinema hall के एक gate से enter करता हूं and उसके बाद फिर दूसरे gate से निकलता हूं तुम उसमें और लगाई नहीं सकते तुमको and का ही प्रयोक करना पड़ेगा जैसी तुम and वाला word यूज करोगे अपने आप वो चीज multiplication में आ जाएगी पांस तरीकों से मैं घुसूंगा पांस में से एक तरीक में घुसूंगा उसके बाद निकलूंगा तो घुसना और निकलना आपस में interconnected है ये बाद ध्यान में रखो ठीक है तो जब तक कि तुम निकल नहीं जाते तब तक कि तुम्हारा काम फिनिश नहीं होगा इसमें क्या है इसमें तो कैसा है भाई दस में से एक तरीका तुम जे को फिनिश करने के लिए तुम में लगाया हो गया काम खतम या फिर यहां That if one of 10 ways is chosen this,"ただ one of 10 ways is chosen, तास्क केसा फिनिश हो रहा है If one of 5 ways is chosen, तास्क केसा फिनिश हो रहा है ठीके, ये दिहान रखना महलब 10 में से 1 तरीका तुम मैं राउकी तुमने इस्टरिका तो भी मेरा काम हो गया या फिर तब आएगा प्लस अगर 5 में से एक तरीका अगर मैंने इस्टरिका तो भी मेरा काम छतम हो गया ठीक है वाथ तो hopefully तुम्हें चीजें समझ में आई हूंगी वाय इलस्ट्रेशन अब और अच्छे से जब मैं इन प्रिंसिपल का इस्तमाल करते हुए तुम्हें दिखाऊंगा इन ऑपरेटर्स का इस्तमाल करते हुए दिखाऊंगा तब चीजें तुम्हें और स्टेप साते जा रहे हैं उसको वैसे वैसे काउंट करते चलो बस और कुछ नहीं है ठीक है इसके बाद फिर तुम्हारे पास की मल्टिप्लिकेशन ओपरेटर आता है ठीक है लेकिन और इंपोर्टेंट और ओपरेटर इस अल्सों वेरी वेरी इंपोर्टेंट ध्यान अखना ठीक है बाद अच्छ